वो था आपका वृत्ताकार वाला, ठीक है? सर्कल वाला मैंने आपको कराया था और सभी के मुंह आपका कहाँ थे? केंद्र की ओर मुंह करके बैठे थे। तो हो सकता है आपका जो शिफ्ट में पूछा जाए तो बोल देगा वृत्ताकार में बैठे तो हैं पर वो लोग आपका बाहर की ओर आपका मुंह करके बैठे। तो, तो फ्रेंड इससे बाहर आपको कुछ नहीं आया। Hello friends, my name is Ravi and welcome to all in my channel Study Bazaar. तो फ्रेंड्स आज हम लोग करेंगे आपका सिटिंग अरेंजमेंट आपका आरपीएफ कांस्टेबल एग्जाम 2018 के लिए, ठीक है। तो आज जो मैं आपका सिटिंग अरेंजमेंट लिया वो आपका दो ठो लिया हूँ और आपका ग्रुप ई का जो आंसर की रिलीज किया गया था मैं उसी में से दो सेट लिया हूँ, ठीक है। तो जिन लोगों का ग्रुप सी और ग्रुप डी में एग्जाम है तो मैं बोलना चाहता हूँ कि आप लोग देख के एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि आपका रिसेंट में जो आपका ग्रुप का एग्जाम हुआ था उसमें सेम टाइप का पैटर्न पूछा गया है, ठीक है। तो आप लोग का भी ग्रुप में मैं डेफिनेटली के साथ बोल सकता हूँ, गारंटी के साथ, कि आपके शिफ्ट में उसी टाइप से आपका पैटर्न पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग देख के एक बेसिक से आइडिया रख लीजिए कि इस टाइप सिटिंग अरेंजमेंट को कैसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आज हम लोग वही सॉल्व करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो का शुरुआत करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो फ्रेंड्स जैसे देख सकते हैं आपके सामने पहले क्वेश्चन है। तो सबसे पहले देख लीजिए जो मैं आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूँ वो आपका ग्रुप ई का आंसर की जो रिलीज किया गया था उसी में से मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है। तो एक तो आपका इक्कीस दिसंबर को पूछा गया था और सेम पैटर्न में आपको बाईस दिसंबर को भी इसी टाइप का पैटर्न पूछा गया था, ठीक है। और इससे जस्ट पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था वो आपका सर्कल वाला था, ठीक है, वो अलग पैटर्न का था, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखा है तो, ठीक है, क्योंकि इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। जो पूछा जाएगा मैं आपको वीडियो में ही बता दे रहा हूँ कि किस टाइप से आपको और पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप लोग इसको देख लीजिए। तो चलिए चलिए क्वेश्चन को आज हम लोग सॉल्व करते हैं अब। और हाँ एक चीज और बोलना चाहता हूँ फ्रेंड्स, देखिए मुझे हिंदी में ही क्वेश्चन मिले थे इसलिए मैं आप लोगों को हिंदी में सॉल्व करा रहा हूँ, ठीक है। तो जिन लोगों को हिंदी में समझ नहीं आती तो फ्रेंड्स मैं उन लोगों को बोलूंगा देखिए आप लोग टेंशन मत लीजिए, मैं आपको इंग्लिश में भी हल्का समझाते हुए चलूंगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो, तो देखिए क्या बोला गया आपसे, पांच लोग P Q R S T दक्षिण की ओर मुंह करके एक ही पंक्ति में बैठे हैं। तो देखिए क्या बोला जा रहा है आपका, पांच लोग है कोई P Q R S T, आपका एक लाइन में बैठे हैं और वो भी आपका दक्षिण की ओर मुंह करके बैठे हैं, मतलब साउथ की ओर मुंह करके बैठे हैं, मतलब आपका एक लाइन है, ठीक है, उसमें पांच लोग बैठे हैं। तो देखिए मैं एक लाइन बना ले रहा हूँ, पांच लोग का जगह भी बना ले रहा हूँ, ठीक है। तो तीन, एक चार और एक पांच, ठीक है। तो देखिए पांच लोग का मैंने जगह बना लिया और क्या बोला जा रहा है कि वो लोग आपका जो बैठे हैं वो दक्षिण की ओर मुंह करके बैठे हैं, मतलब साउथ की ओर मुंह करके बैठे हैं। तो हम लोग जानते हैं फ्रेंड्स कि ये वाला जो ऊपर वाला होता है उसको नॉर्थ बोलते हैं या फिर आपको उत्तर बोलते हैं, ठीक है। और जो आपका नीचे होता है वो आपका दक्षिण बोलते हैं या फिर आप उसको बोलिए साउथ बोलते हैं, ठीक है। तो यहां जो बोला जा रहा है कि जो पर्सन लोग है, जो आदमी लोग है, वो आपका बैठे हैं, वो किस तरफ मुंह करके बैठे हैं, तो दक्षिण की ओर करके बैठे हैं, ठीक है। तो यानी आपका इस तरफ फेस कर रहे हैं मुंह, नीचे की ओर, ठीक है। तो यहां तक क्लियर होगा। चलिए अब आपका पॉइंट पढ़ते हैं, क्या बोला गया आपसे, पॉइंट बोला जा रहा है पी के दाएँ और तीसरे स्थान पर एस बैठा है। तो देखिए क्या बोला जा रहा है आपका, पी के दाएँ और तीसरे स्थान पर एस बैठा हुआ है। पी के दाएँ, दाएँ मतलब क्या, राइट साइड, ठीक है। तो आपका कौन सा राइट साइड बोल रहा है, थर्ड राइट में बोल रहा है, ठीक है। पी के थर्ड राइट में आपका एस बैठा हुआ है। तो अब बात को समझिएगा, पी के थर्ड राइट में आपका एस बैठा है, तो देखिए पी आपका किधर बैठ सकता है, तो आप सोचिए पी किधर बैठ सकता है, जो कि आपका पी के थर्ड राइट में एस बैठेगा। तो देखिए पी यहाँ आपका बैठ सकता है। अब देखिए जब मैं यहाँ पर क्यों बैठा हूं मैं आपको बताता हूं। अगर पी आपका यहाँ बैठेगा तो इसका थर्ड राइट कौन होगा, तो देखिए ये थर्ड राइट इसका कौन सा होगा, मतलब इसका दायां इसका कौन सा होगा, तो ये तो इधर मुंह कर रहा है ना, ये तो नीचे की ओर मुंह कर रहा है। तो पहला राइट, दूसरा राइट, तीसरा राइट, यानी आपका तीसरा राइट तो ये होगा, तो यानी यहाँ पर कौन बैठा, तो एस बैठा होगा, ठीक है। एक तो आपका ये वाला पॉसिबिलिटी बन रहा है, और दूसरा का पॉसिबिलिटी क्या हो सकता है, पी आपका यहां भी तो बैठ सकता था। बात को समझिए, ये वाला हटा दीजिए, पी आपका तो यहां भी तो बैठ सकता था। तो एक काम करते हैं, एक और हम लोग बना लेते हैं। तो ये तीन चार पांच लोगों का, अब मैंने पी को यहां एक बार बैठा दिया। अब पी का अगर पी अगर यहां बैठ रहा तो इसका फिर से तीसरा दाया कौन हो जाएगा, तो पहला दाया, दूसरा दाया, तीसरा दाया, तो यानी आपका यहां पर कौन बैठेगा, तो एस बैठेगा। अब आप लोगों को क्लियर होगा, यानी मेरा जो सही होगा अरेंजमेंट, जो आदमी लोगों का जो बैठा हुआ एक पंक्ति में, मेरा या तो ये सही होने वाला या तो ये सही होने वाला, ठीक है। तो इसको ऐसे करके बनाते हैं, ठीक है। तो अब देख लीजिए हो गया, यानी मेरा अभी पहला वाला पॉइंट क्लियर हो चुका है फ्रेंड्स, ठीक है। अब चलिए दूसरा पॉइंट क्या बोला आप, क्यू और आर आपका पड़ोसी है। तो देखिए पड़ोसी मतलब क्या, हम लोग जानते हैं पड़ोसी मतलब क्या होता है, अगल बगल वाला, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है आपका, क्यू और आर आपका पड़ोसी है, यानी क्यू और आर जो बैठ रहा है तो अगल बगल बैठ रहा होगा एक दूसरे का। बात को समझ रहे होंगे। तो चलिए अब इस वाले में अगर देखेंगे तो क्यू और आर कहाँ बैठ सकता है, तो क्यू और आर देखिए दो जगह आपको दिख रहा है, तो क्यू और आर यही दो जगह में बैठ सकता है, क्योंकि यहाँ तो बैठेगा नहीं, क्योंकि इसका तो पड़ोसी फिर पी कहलाएगा किसी एक का। तो यानी क्यू और आर कहाँ बैठेगा, तो सिर्फ ये दो जगह में बैठेगा। बात को समझ गए। तो मैं एक काम करता हूं, यहां पर क्या कर दे रहा हूं, क्यू लिख दे रहा हूं और आर को भी यहां बैठा दे रहा हूं, क्यू को भी यहां बैठा दे रहा हूं और आर को भी यहां बैठा दे रहा हूं, क्योंकि मुझे नहीं पता क्यू और आर कहां बैठे हैं, ठीक है। तो इस वाले को लिए आप लोग समझ गए होंगे। तो इस वाले में भी अब क्या करेंगे, क्यू और आर को यहां बैठा देंगे, क्योंकि यहां भी तो आपको दो ही जगह दिख रहा है, तो क्यू और आर यहीं बैठेगा। अब आप बात को समझ गए होंगे। अभी फिलहाल मुझे नहीं पता है कि ये लोग कहाँ एग्जैक्ट बैठे हैं, यानी मतलब कहाँ आपका उसी जगह पे बैठे हैं, इसलिए मैंने दोनों जगह पे क्यू और आर को लिख लिया है, ठीक है। तो यहां पास मेरा दूसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया। चलिए अब तीसरा का पॉइंट क्या बोला है आपका, टी पड़ोसी है एस का। तो क्या बोल रहा है आपका, टी पड़ोसी है एस का, यानी टी भी आपका एस का अगल बगल बैठा है। तो पहले वाला में देखिए एस आपका यहाँ है, तो टी कहाँ बैठेगा, तो देखिए यहाँ तो टी तो कभी बैठेगा नहीं, और यहाँ तो आपका खत्म ही हो जा रहा जगह, तो टी के लिए जगह कौन सा बचा, तो टी के लिए तो यही जगह बैठा।
तो अब देखिए टी और एस आपका पड़ोसी हो रहा तो नहीं हो रहा तो यानी आपका गलत हो जा रहा है, ठीक है। तो अब इस वाले में देखेंगे तो टी कहाँ बैठेगा, तो टी आपका सिर्फ और सिर्फ यहाँ बैठ सकता है, तो यानी आपका टी इधर को मैं टी को बैठा दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपका हो गया, टी यहाँ बैठ गया। अब देखिए टी और एस आपका पड़ोसी भी है, तो ये वाला मेरा सही चल रहा है और ये मेरा गलत हो गया, इसको मैंने काट दिया। तो चलिए अब मेरा तीसरा वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए चौथा वाला पॉइंट क्या बोला आपका, टी के बाएँ और दूसरे स्थान पर क्यू बैठा है। तो क्या बोला, टी के बाएँ यानी आपका लेफ्ट, और क्या बोला सेकंड लेफ्ट में बात कर रहा है, ठीक है। तो टी के सेकंड लेफ्ट में कौन बैठा है, तो क्यू बैठा है। तो देखिए मेरा टी तो यहाँ पहले से बैठा हुआ है, टी के आपको क्या बोल रहा है बाएँ, दूसरे बाएँ का बात कर रहा है। तो देखिए टी का बाएँ कौन होगा, देखिए ये चीज को भूलिए मत कि आपका ये लोग साउथ देख रहा है, दक्षिण की ओर बैठा है मुँह करके, तो इसका लेफ्ट कौन होगा, यानी आपका बाएँ कौन होगा, तो पहला बाएँ और दूसरा का बाएँ कौन होगा, तो ये वाला होगा। यानी यहाँ पर कौन बैठा है, टी के बाएँ और दूसरे स्थान पर क्यू बैठा है, तो यानी आपका क्यू यहाँ बैठा है। बात को आप समझ गए। तो यानी मेरा जो क्यू और आर का जो मैं सोच रहा था कि कौन बैठेगा यहाँ, तो यहाँ पर आप कौन बैठ रहा है, तो क्यू बैठ रहा है। क्यू यहाँ बैठेगा यानी तो यहाँ कौन बैठेगा, तो यहाँ सिर्फ आर बैठेगा। तो अब आप बात को समझ गए, मेरा ये चौथा वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया। अब मेरा ये वाला यहाँ सॉल्व हो गया, यानी आपका जगह कौन कौन बैठा, तो यहाँ टी बैठा, यहाँ एस बैठा, यहाँ क्यू बैठ रहा, यहाँ आर बैठ रहा, यहाँ पी बैठ रहा। ये मेरा एक लाइन में ये लोग इस तरीका से बैठे हैं। तो यहाँ पास मेरा ये वाला सिटिंग अरेंजमेंट सॉल्व होता है, ठीक है। तो जब ये मेरा सॉल्व हो गया तो अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन को तो आप इजिली बना सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन भी मैं ले लेता हूँ कि क्वेश्चन किस टाइप से आपसे पूछता है। तो ये देखिए क्या बोला आपका पहला क्वेश्चन जो आपसे एग्जाम में पूछा गया था, मैं वही पूरा सेम टू सेम क्वेश्चन रखा हूं। तो देखिए क्या बोला पहला क्वेश्चन में, यदि पी एस के साथ अपना स्थान को आपस में बदलता है, क्या, क्या बोल रहा है, पी और एस अपना स्थान बदल रहा है, ठीक है। फिर और आगे पढ़िए क्या बोला, बदलता है, और क्यू अपने स्थान को टी के साथ आपस में बदलता है, तो क्यू के बाई और तीसरे स्थान पर कौन बैठा। तो देखिए पी और एस अपना स्थान बदल रहा है और कौन कौन बदल रहा है, क्यू और टी भी अपना स्थान बदल रहा है। बात को समझ रहे हैं। तो ये जो बोला है स्थान अपना बदल रहा है, मतलब क्या, क्यू टी जो है आपका वहाँ चला जाएगा, क्यू यहाँ आ जाएगा। उसी तरीका एस अपना स्थान बदल के पी इधर आ जाएगा, पी इधर आ जाएगा। तो एक काम करते हैं, इस जैसा क्वेश्चन बोला मैं उसको वैसे ही कर ले रहा हूं। तो यहाँ पास कौन बैठेगा, तो क्यू बैठेगा, यहाँ पास आपका एस नहीं बैठेगा, पी आ जाएगा। फिर आपका यहाँ पर कौन बैठ जाएगा, तो टी यहाँ अपना जगह चेंज कर लिया, और आर तो अपना सेम जगह पे ही है, तो आर हो गया, और यहाँ कौन बैठेगा, तो एस बैठेगा। तो ये वाला आपका क्वेश्चन के हिसाब से मेरा ये आ गया। अब क्या बोला आपका, क्यू के बाई और तीसरे स्थान पर कौन बैठा है, यानी आपका लेफ्ट का बात कर रहा है, थर्ड लेफ्ट का बात कर रहा है, यानी क्यू का थर्ड लेफ्ट में कौन बैठा है, देखिए दक्षिण की ओर मुंह कर रहा है, मतलब कि सब बैठा हुआ है। तो क्यू का आपका तीसरा बायां कौन हो जाएगा, तो पहला बायां, दूसरा बायां, तीसरा बायां, तो कौन होगा मेरा आर होगा। तो मेरा कौन होगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन ए नंबर, ठीक है। तो ये मेरा इसका आंसर होता है। चलिए अब आप लोग समझ गए होंगे, पर ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये मेरा क्वेश्चन नहीं है, ये तो मेरा क्वेश्चन के हिसाब से मैंने इसको बनाया था, ठीक है। जो मेरा असली में बना था वो इसका बना था, ठीक है। आप लोग बात को समझ गए होंगे। चलिए तो चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या बोला आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ी पहले और दूसरे व्यक्ति के साथ पड़ोसियों के रूप में है। तो क्या बोल रहा है आपका, इनमें से आपका जो ऑप्शन में है तो इनमें से आपका कौन सा जोड़ी आपका अगल बगल बैठा हुआ, तो ऑप्शन देख लेते हैं। तो क्या बोला, पहला ऑप्शन पी और आर। तो देखिए पी मेरा यहाँ बैठा है और आर यहाँ बैठा है, तो देखिए ये दोनों जोड़ी मतलब जो पहला व्यक्ति दूसरा व्यक्ति दोनों तो आपका पड़ोसी है कि नहीं है, बात को समझ गए, यानी ये तो मेरा आपका ऑप्शन सही हो जा रहा है। तो चलिए पहले और भी ऑप्शन देख लेते हैं, क्यू और टी। तो देखिए क्यू यहाँ है, टी यहाँ है, तो बताइए ये लोग पड़ोसी होगा नहीं होगा। फिर एस और आर, ऑप्शन नंबर सी, तो देखिए एस यहाँ है, आर यहाँ है, तो देखिए ये लोग भी पड़ोसी नहीं होगा क्योंकि एस आर आर के बीच में क्यू है, तो ये भी नहीं होगा मेरा। अब पी और टी, ऑप्शन नंबर डी में क्या बोला, पी और टी, तो देखिए पी मेरा यहाँ है और टी यहाँ है, तो देखिए पी और टी के बीच में तो तीन लोग बैठे, तो मतलब ये लोग भी पड़ोसी नहीं है। तो कौन मेरा पड़ोसी सिर्फ है इसमें से, तो पी और आर ही है, जो कि मेरा ऑप्शन नंबर ए है। तो मेरा इसका आंसर क्या होता है, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ ये समझ आया होगा। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन आपका क्या बोला गया था आपसे, टी और पी के बीच में कितने लोग बैठे हैं, तो देखिए टी मेरा यहाँ है, पी मेरा यहाँ है, तो बताइए टी और पी के बीच में कितने लोग हैं, तो एक लोग, दो लोग, तीन लोग, तो कौन कितने ऑप्शन हो जाएगा मेरा, तो ऑप्शन नंबर ए, तो मेरा इसका आंसर हो जाएगा तीन। ठीक है, तो जो कि मेरा ऑप्शन नंबर ए है। ठीक है, तो ये वाला मेरा यहाँ सॉल्व होता है फ्रेंड्स। तो इस टाइप का सिटिंग अरेंजमेंट को आप ऐसे सॉल्व कर सकते थे। ठीक है, चलिए अब मैं दूसरा का आपका सिटिंग अरेंजमेंट लेता हूँ, जो कि आपका बाईस तारीख को जो पूछा गया था। ठीक है, तो ये भी आपका इसी पैटर्न पे बेस है। ठीक है, तो इसको हम लोग जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। इसका इसका मैंने क्वेश्चन नहीं लिया। ठीक है, तो इसी टाइप से क्वेश्चन भी आपका इसी टाइप से पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए तो चलिए अब हम लोग दूसरा सिटिंग अरेंजमेंट को सॉल्व करते हैं। वो भी आपका सेम पैटर्न में पूछा गया था, वो आपका बाईस दिसंबर में पूछा गया था। ठीक है, तो जैसे कि देख सकते हैं आप लोग। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में अपने फ्रेंड्स लोगों को भी शेयर कर दीजिए ताकि उन लोगों को भी फायदा मिल सके। ठीक है, और पहली दफा आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्या बोला गया यहाँ पास आपका, पांच लोग पी क्यू आर एस और टी उत्तर की ओर मुंह करके एक ही पंक्ति में बैठे हैं। तो अब देखिए क्या बोल रहा है आपका, पांच लोग पी क्यू आर एस और टी उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं। बात को समझिएगा, उत्तर की ओर मुंह करके बैठे। इससे पहले हम लोग जो बनाए थे वो क्या था, दक्षिण की ओर मुंह करके बैठे थे। ठीक है, तो यहां पर जो पांच लोग बैठे हैं, एक लोग, दो लोग, तीन लोग, चार लोग, पांच लोग। ठीक है, यानी पंक्ति तो आपका बोला है पंक्ति में बैठे हैं। अब उत्तर, अब इस बार जो कर रहे हैं क्या, उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं, मतलब क्या, ये आपका नॉर्थ की ओर मुंह करके बैठे हैं। ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने बनाया दक्षिण की ओर मुंह करके, तो ये थोड़ा सा हम लोग का उल्टा चलता है। पर नॉर्थ में क्या होता है हम लोग का उत्तर वाला में, कि हम लोग का जो राइट होता है वही आपका राइट कहलाता है, और दक्षिण में उल्टा हो जाता है। हम लोग का जो राइट होता है वो लेफ्ट हो जाता है और जो लेफ्ट होता है वो आपका राइट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पास आपको उत्तर वाला थोड़ा सा आपको तकलीफ नहीं होगा, जल्दी जल्दी आप इसको बना सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पास फिलहाल देखते हैं अब क्या बोला गया, इस चीज को आप लोग समझ गए। तो यहाँ पास इस चीज को देखिएगा जरूर कि उत्तर में मुंह करके बैठ रहा है या फिर दक्षिण की ओर मुंह करके बैठ रहा है। ठीक है, तो इस चीज को देखिएगा।
चलिए, अब देखिए पहला पॉइंट आपका क्या बोला है? आर और पी पड़ोसी है। तो क्या बोल रहा है आपका? आर और पी पड़ोसी है। पड़ोसी मतलब क्या? मैंने आपको बताया अभी, पड़ोसी मतलब आपका अगल बगल बैठे हैं, ठीक है? यानी आपका नेबर बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है? यानी आपका आर और पी पड़ोसी है मतलब अगल बगल बैठे तो अब देखिए, आर और पी को हम लोग कहाँ बैठा सकते हैं? या तो यहाँ, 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 या तो यहाँ। आप आर का निश्चित जगह नहीं बता पाएँगे, या तो पी, फिर पी का निश्चित जगह आपको नहीं पता है, ठीक है? बात को समझ गए। और हम लोग क्या करते हैं, आपका सिटिंग अरेंजमेंट सॉल्व करते समय जो हमको निश्चित जगह मिलता है हम उसको वहीं बैठाते हैं। और अभी आपको पता चल रहा है आर और पी अगल बगल तो बैठा है, मगर मेरे को इसका लोगों निश्चित जगह नहीं पता कि कहाँ बैठा होगा। तो इस वाले पॉइंट को आप थोड़ा देर के लिए हटा दीजिए, ठीक है? अब चलिए दूसरा वाला पॉइंट देखते हैं, क्या बोला दूसरा पॉइंट? पी और टी के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं। तो क्या बोल रहा है आपका? पी और टी के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं। तो देखिए पी और टी के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, बात को समझ रहे होंगे, ये चीज तो मैं भी समझ रहा हूं। पर अब देखिए पी और टी को क्या बैठा सकते हैं कोई निश्चित जगह में? पी अगर यहाँ बैठेगा तो टी फिर आपका यहाँ बैठेगा, फिर अगर पी यहाँ बैठा तो फिर टी आपका यहाँ बैठेगा, फिर अगर पी यहाँ बैठा तो आपको टी को यहाँ बैठाना पड़ेगा, अगर पी यहाँ बैठा तो आपको टी को यहाँ बैठाना पड़ेगा। बात को समझिए, यानी इसका भी आपको निश्चित जगह अभी नहीं मिला, यानी हम लोग इस वाले इसको भी हम लोग यहाँ नहीं बैठा सकते। बात को समझ रहे हैं, यानी अब इसको भी थोड़ा देर के लिए हटा दीजिए। अब तीसरा वाला पॉइंट पढ़िए, क्या बोला आपका? एस पी के बाईं और द्वितीय स्थान पर बैठा है। तो अब देखिए क्या बोला है, एस को लेके बोला जा रहा है, इस चीज को ध्यान दीजिएगा, कॉमा लगा हुआ है। तो क्या बोला, एस पी के बाईं और द्वितीय स्थान पर बैठा, मतलब बाईं मतलब क्या, लेफ्ट, और क्या बोला कौन सा लेफ्ट, सेकेंड लेफ्ट, ठीक है। तो यानी आपका एस पी के सेकेंड लेफ्ट में बैठा है। तो अब देखिए मेरा कहीं पी बैठा होगा, थोड़ा देर के लिए मान लीजिए पी आपका यहां बैठा है, तो इसका सेकेंड लेफ्ट कौन होगा, पहला लेफ्ट दूसरा लेफ्ट, यानी आपका कहां एस बैठेगा, तो एस आपका यहां बैठेगा। बात को समझ गए, यानी आपका पी का सेकंड क्या बोला आपका, एस पी के बाईं और द्वितीय स्थान पर बैठा है। तो देखिए ना, बाईं और द्वितीय स्थान पर एस बैठा हुआ है, और ये लोग तो आपका नॉर्थ की ओर देख रहे थे, मतलब उत्तर की ओर देख रहे थे, यानी पी आपका यहाँ बैठेगा, उसके सेकंड लेफ्ट में एस बैठेगा, ठीक है। मगर इस वाले को मैं यहाँ नहीं बैठा सकता, क्योंकि आप समझ गए होंगे कि ये भी अब कहाँ बैठेगा, आपका कोई निश्चित जगह नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब इसको भी थोड़ी देर के लिए हटाइए। अब लास्ट वाले पॉइंट को पढ़िए, क्या बोला आपका, आर पंक्ति के किसी एक छोर पर बैठा है। तो क्या बोला आपका, आर पंक्ति के किसी एक छोर पर बैठा, तो मतलब क्या, ये मेरा पंक्ति है, जान गए, और किसी एक छोर में बैठा है मतलब क्या, एक पंक्ति में तो दो ही छोर होते हैं, मतलब क्या एंड मतलब तो दो ही एंड होंगे, या तो ये एंड में बैठा होगा या तो ये एंड में बैठा होगा। वही बोल रहा है आर पंक्ति के किसी एक छोर में बैठा है, मतलब आर या तो आपका यहाँ बैठा होगा या तो फिर यहाँ बैठा होगा। तो एक काम करते हैं, ये दोनों जगह हम लोग बना लेते हैं, तो एक काम करते हैं दो जगह एक और बना लेते हैं, दो तीन चार पांच। अब एक काम करते हैं, इस पे मैं क्या करेंगे, मैं आर को मैं यहां बैठा दे रहा हूं। अब देखिए या तो मेरा ये सही होगा या तो ये सही होगा। और फिलहाल मेरा यहाँ चौथा नंबर का पॉइंट का काम खत्म हो गया, क्योंकि बोला आर किसी पंक्ति का एक छोर बैठा, मतलब आर या तो यहाँ बैठा होगा या तो यहाँ बैठा होगा। अब समझ गए। चलिए अब पहले वाले पॉइंट पर आ जाते हैं। पहला वाला पॉइंट क्या बोला था आपका, आर और पी पड़ोसी है, तो आर और पी अगल बगल है। अब देखिए आर यहाँ बैठा तो पी कहाँ बैठेगा, यहीं बैठेगा।
इस वाले में देखेंगे तो आर आपका यहाँ बैठा तो पी कहाँ फिर बैठ सकता, तो पी सिर्फ और सिर्फ आपका यहाँ बैठ सकता। अब मेरा पहला वाला पॉइंट का भी काम खत्म हो गया। दूसरा वाला पॉइंट क्या बोला था, पी और टी के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, तो देखिए पी तो मेरा यहाँ बैठा है, तो अब देखिए दो व्यक्ति को छोड़ देते हैं एक जगह, एक व्यक्ति का जगह, दो व्यक्ति की जगह, तो मेरा टी कहाँ बैठेगा, तो टी सिर्फ और सिर्फ यहाँ बैठेगा। और इस वाले में देखेंगे तो एक जगह छोड़ दीजिए, दो जगह छोड़ दीजिए, यानी टी कहाँ बैठेगा, तो टी यहाँ बैठ सकता है। तो अब देखिए पी और टी के बीच में दो व्यक्ति है और मेरा ये दूसरा वाला पॉइंट भी अब काम खत्म होता है। बात को समझ गए। अब मेरा सिर्फ एक पॉइंट बचा, कौन सा, तीसरा नंबर पॉइंट। तीसरा पॉइंट क्या बोला था आपका, एस पी के बाईं और द्वितीय स्थान पर बैठा है, मतलब आपका एस पी के सेकेंड लेफ्ट में बैठा है, ठीक है, मतलब द्वितीय बाईं में बैठा है। तो देखिए मेरा पी यहाँ है, तो बताइए पी अगर जब आपका यहाँ है तो अब इसका सेकेंड लेफ्ट में एस बैठा है, तो पहला लेफ्ट दूसरा लेफ्ट, क्योंकि ये लोग नॉर्थ की ओर देख रहा है यानी उत्तर की ओर देख रहा है, तो पहला लेफ्ट ये होगा, दूसरा लेफ्ट ये होगा, यानी आपका एस यहाँ बैठा। बात को समझ गए। अगर अब देखिए इस वाले में देखेंगे तो अब देखिए पी मेरा नॉर्थ की ओर फेस कर रहा है, तो अब देखिए पहला बाएं दूसरा बाएं, तो दूसरा जगह तो आपका ये आ जा रहा, मगर तो सिर्फ देखिए पांच लोग का जगह था, यहाँ कितना जगह हो गया अब, यानी मेरा गलत हो जाता है, यहाँ तो जगह ही नहीं बन रहा है, यानी मेरा गलत हो गया। अब आपको पता चल गया पहला वाला सही है, तो अब मेरा ये वाला हो गया, एक जगह आपका कौन बच गया, छूट गया, तो ये पे एक कौन बैठेगा यहाँ पर, क्यू बैठेगा, यानी मेरा चारों पॉइंट क्लियर हो गया और ये मेरा सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा जो आंसर बन के आएगा वो क्या आएगा, तो पांच लोगों का एक दो तीन चार पांच, तो मेरा आंसर बनेगा T S Q P R, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका मेरा आंसर होता है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन को जैसे कि मैंने आपको बताया उसी टाइप से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसा भी पूछा जाएगा आपको इसी का बेसिस पे जवाब देना। कहीं आपसे पूछ लेगा कि आ, अभी जैसे कि आपसे पूछा आर आपका बता दिया गया था, आर एक पंक्ति का छोर में बैठा है, तो पूछ लेगा दूसरा का पंक्ति का छोर में कौन बैठा, तो आपको बताना होगा टी। इसी टाइप से आपको क्वेश्चन पूछेगा, आपको बस ऑप्शन देख के उसको मारना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूं ये आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। और इससे पहले जो मैंने आपको कराया था उसको जरूर देखिएगा, वो वाला जो मैंने कराया था वो था आपका वृत्ताकार वाला, ठीक है, सर्कल वाला मैंने आपको कराया था, और सभी के मुंह आपका कहाँ थे, केंद्र की ओर मुंह करके बैठे थे। तो हो सकता है आपका जो शिफ्ट में पूछा जाए तो बोल देगा वृत्ताकार में बैठे तो हैं पर वो लोग आपका बाहर की ओर आपका मुंह करके बैठे। तो ये वाला आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर जो आप मेरा प्रीवियस वीडियो आपको देखेंगे तो समझ जाएंगे कि किस टाइप से उसको भी आपको सॉल्व करना है, तो आप वो खुद समझ जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड इससे बाहर आपको कुछ नहीं आएगा, बस इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको कोई भी एग्जाम में उस दिन परेशानी ना हो, ठीक है। क्योंकि ये आपसे तीन मार्क्स का पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि ये तीन मार्क्स आपके लिए बहुत ही मायने रखेगा आपके लिए, ठीक है। इस चीज को आप लोग भी जानते हैं, तो आप लोग अब इसको थोड़ा सा बहुत प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि अगर कोई भी आपको परेशानी ना हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको आज का वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफा आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले समय में मैं आपको हेल्प कर सकूं, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।